साथियों, हमारे स्टार्टअप वर्ल्ड की सबसे बड़ी यूएसपी है उनकी disruption and diversification capacity. Disruption इसलिए क्योंकि ये स्टार्टअप्स आज नई अप्रोच, नई टेक्नोलॉजी और नए तौर तरीकों को जन्म दे रहे हैं। एक ही पटरी पर चलते जाने की जो सोच थी, हमारे स्टार्टअप उसको बदल रहे हैं। और दूसरा है diversification. आप देखिए, आज कितने सारे स्टार्टअप्स आ रहे हैं और सब अलग-अलग आइडियाज के साथ। ये स्टार्टअप्स हर सेक्टर में हैं, हर सेक्टर में एक नई क्रांति कर रहे हैं। आज हमारे स्टार्टअप का जो स्केल है, जो सब्सटेंस है, वो अभूतपूर्व है। और सबसे बड़ी बात, इन स्टार्टअप्स को प्रैग्मेटिज्म से भी ज्यादा पैशन गाइड कर रहा है। जब भी किसी क्षेत्र में नई चुनौती आती है तो कोई न कोई स्टार्टअप्स सामने आता है और कहता है कि ये काम हम करेंगे। भारत भी आज इसी स्टार्टअप स्पिरिट से काम कर रहा है। पहले जब भी कोई नई परिस्थिति आती थी, जब भी कुछ नया करना होता था, तो पूछा जाता था कि who will do it. लेकिन आज देश खुद ये कहता है कि we will do it. Digital payments हो, सोलर सेक्टर का निर्माण हो या एआई रिवॉल्यूशन हो, देश ने पूछा नहीं कि who will do it, देश ने तय किया we will do it. और रिजल्ट्स आज हम सबके सामने हैं। आज भीम यूपीआई ने पेमेंट सिस्टम को रिवोल्यूशनाइज कर दिया है। दिसंबर में ही भारत में 4 लाख करोड़ रुपए से ज्यादा का ट्रांजैक्शन यूपीआई के माध्यम से हुआ है। सोलर सेक्टर्स में भारत दुनिया का नेतृत्व करने की ओर बढ़ रहा है। अभी हाल के ही एक अध्ययन के मुताबिक दुनिया के बड़े देशों के मुकाबले भारत में एआई का इस्तेमाल भी काफी तेजी से बढ़ा है।